जय मसीह की दोस्तों, आज हम परमेश्वर के वचन से इस बात को सीखेंगे कि परमेश्वर ने हमें क्यों बुलाया और उसकी बुलाहट के पीछे उद्देश्य क्या है। जब आप मरकुस रचित सुसमाचार उसका तीसरा अध्याय उसके तेरहवें वचन से पढ़ेंगे, वहां पर लिखा है, फिर वह पहाड़ पर चढ़ गया और जिन्हें वह चाहता था उन्हें अपने पास बुलाया और वे उसके पास आए। तब उसने बारह पुरुषों को नियुक्त किया कि वे उसके साथ साथ रहें और वह उन्हें भेजे कि वे प्रचार करें और दुष्टात्माओं को निकालने का अधिकार रखें। देखिए मेरे प्रियो, जो वचन आज हमने पढ़ा वो हमें बताता है कि परमेश्वर ने कुछ लोगों को बुलाया और सबसे पहले परमेश्वर के उद्देश्य में हमारे जीवन में, मेरे और आपके जीवन में एक बुलाहट आती है। मुझे और आपको भी परमेश्वर बुलाता है। जैसे इन बारह चेलों को प्रभु Yeshu मसीह ने बुलाया, हमें भी परमेश्वर ने बुलाया, लेकिन उस बुलाहट के पीछे परमेश्वर का एक उद्देश्य है। सबसे पहला उद्देश्य जो है कि वे उसके साथ साथ रहे। तो सबसे पहले परमेश्वर ने मुझे और आपको इसलिए बुलाया है कि मैं और आप प्रभु के साथ साथ रहें। जब हम साथ रहते हैं किसी के, हम उनके साथ समय बिताते हैं, उनकी बातों को सुनते हैं, हम बातें करते हैं। मेरे प्रियो, सबसे पहला उद्देश्य परमेश्वर का, उसने जब मुझे और आपको बुलाया, वो यही है कि मैं और आप परमेश्वर के साथ रहें। क्या आज मैं और आप परमेश्वर के साथ रह रहे हैं? ये एक प्रश्न है। कई बार आज हम सेवकाई में अलग अलग बातों में इतने व्यस्त हो जाते हैं कि मैं और आप परमेश्वर के साथ वो जो पर्सनल टाइम बिताना चाहिए, व्यक्तिगत समय बिताना चाहिए, परमेश्वर से बातें करने का, वचन को पढ़ने का, मनन करने का, प्रभु से बातों को सुनने का, उसके लिए हम समय नहीं बिता पाते। लेकिन मेरे प्रियो, परमेश्वर की पहली बुलाहट जो है उसका उद्देश्य ही यह है कि हम उसके साथ रहें। अगली बात, उसने उन्हें नियुक्त किया कि वे प्रचार करें। दूसरी बात आती है मेरे प्रियो, प्रचार करना, लोगों को सुसमाचार सुनाना। आप सोचिए, अगर आप सुसमाचार सुना रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं, लेकिन आप प्रभु के साथ समय ही नहीं बिता रहे हैं, तो मेरे और आपकी उस बुलाहट का पहला उद्देश्य मैंने और आपने खो दिया है। इसलिए मुझे और आपको उसके साथ समय बिताना है, उसके बाद मुझे और आपको प्रचार करना है। और तीसरी बात, दुष्टात्माओं को निकालने का अधिकार रखे। तो मिरेकल्स, लोगों के लिए चमत्कार, प्रभु के नाम से लोगों के लिए आश्चर्य कर्मों को करना, ये तीसरे नंबर पर आता है। लेकिन आज आपने देखा है इस ऑर्डर को टोटली उल्टा कर दिया है। सबसे पहले लिस्ट में मेरे और आपके चमत्कार आता होगा, लेकिन नहीं मेरे प्रियो, आश्चर्य कर्म, चमत्कार तीसरे नंबर पर है। इसका मतलब ये है कि अगर आप और मैं चमत्कार पे बिलीव कर रहे हैं और चमत्कार देख रहे हैं, चमत्कार कर रहे हैं Yeshu मसीह के नाम से, लेकिन अगर हम प्रभु के साथ बैठ नहीं रहे हैं, उसकी सुन नहीं रहे हैं, वचन नहीं पढ़ रहे हैं मेरे प्रियो, तो सब कुछ व्यर्थ है। होने दे कि परमेश्वर मेरी और आपकी सहायता करे कि आज हम ये निर्णय ले कि प्रभु के साथ हम सबसे पहले बैठेंगे, सुबह उठते से ही परमेश्वर के साथ हम समय बिताएंगे और फिर हम दूसरे कामों को करेंगे। परमेश्वर इस वचन के द्वारा आप सभी को आशीषित करे।